हमाई फ्रेंड्स आज बनाने वाले हैं हका नुडल्स तो हम पनाणे वाले हैं हका नॵूडल्स तो हम शर्प से लेखा आ है तिकरी बनें 150 ग्राम का एक पाकेट है वे ज़ुत हाका नूडल्स है दो पाकेट लेखा लेका आ है और शाथ में बróकली लेका तोस्तों आपने काट लिया सब्सक्राइब कर दोस्तों आपकी जैसे मर्जी आपको अब काट सकते हो आपने इस तरह से काटा या गाजर को भी और प्यास को भी मोटा मोटा काट लिया सारा और एक पैन लगा जाया हमने इसमें डालनेंगे ओयल सरसुक ओयल डालनेंगे हम कोई ओयल डाल सकते हो थोड़ा ही डालनेंगे ज्यादा नहीं इसे हमारी सबजियां पक जाएं पूरी भी नहीं पकानी है तेल गर्म हो जाता है तो हम इसमें डालनेंगे सबजियां कि मारा तेल गर्म हो रहा है अब इसमें एड़ करेंगे थोड़ा साल्ट जो सब्जी में हो जाएगा पूरा और अब इसमें एड़ करेंगे सब्जी अब इसको पकाएंगे दास्ते पंदर में पूरी तरा पकाएंगे भी नी थोड़ा काच्छा रखेंगे और इसकी तरा से पकालेंगे पाप्राइट करेंगे जो हमारे पास नूड़ाक पड़े हुए पैकत इसको हम थोड़ा bets pulling यम्यट को पानी में गा कि कैंग यह जाद है और इसमें डालेंगे नूडल्स इसको उबालेंगे 5-7 नेट जब तक फोड़ा सा गलना जाए तो इसको जल्दी हम पानी में ऐसे निकाल देंगे पानी को फैंक देंगे को फोड़ा साइब को पानी में लुब जाएगा तो अपने आःभी हो जाये गार नर्म हो जाएगा अ कि पร़र पतीला कंपड़ गया है कोई बात रिया इसमें फूरस दबा देंगे चला जाएगा अंदर तक पानी में दूब जाएगा जाएगा अभी हम देख लेते हैं हमारी सब्सक्राइब है कि नहीं हमें डखकन रखा हुदा इसके उपर यह दिखिए पक रहे हैं तेल थोड़ा कम डाला थोड़ा टाइम लगेगा थोड़ी पक जाएगी ज्यादा पकानी नहीं है फुर तरह गल जाएगी तो अरलो नॉडल्स को देख लेते हैं जैसे देखिए दिरे जम होने लगए पानी जाने लगा यदि को किम जमख 10 थां ऑफ कर दितें और सब्सक्राइब live नंडख लगा आपके पकरी है प्त्री के देखिस ढहने हैं पानिय में जाहरा बहुत जाएधा तो ये अच्छे निए लगेंगे चार नपने जाए नूडल से मदानी आता है ठोड़े से हाड़ने चाहिए और सबसी पक रही है एक बार फर देख लेते हैं तक रीबद पकी गई है थोड़ा ओब तीन मिनाट लगेंगे थोड़ी सी रैड कलर में आने चाहिए अभी हम करेंगे नूदल सुबरेंगे गैस बंटेंस और हमने एक शानी लिया हुए शानी में ढालेंगे इसको नूदल पानी निकालेंगे बहुत गर में सारा पानी निकाल दिया है दोस्तो फुलासा हाडी राना जी ज्यादा पक्कना नी चीए ज्यादा नर्म नी उना चीए मीडियम ना ज्यादा कच्चा ना ज्यादा पक्का अब हम सब्जी को अच्छी तरह से लाई लेंगे त्यार होगी कि निए हम फोड़ी पच्ची रखेंगे इंगे बाद में भी पक्केगी थोजी अब फ्रेंट्स त्यार नहीं हुई सब्जी अभी पांच मेंटो लगेंगे तो हमारी सब्जी गई है पक यह देखे इस तरह से ज़्यादा पकानी नहीं थी रेड कलर में थोड़ा सा आगया तो देखिया आप इस तरह से आधी तच्ची आधी पक्की रखेंगे अब इसको उतारेंगे ग्यास से नीचे अभी लगाएंगे कडाई बड़ी सी कडाई लग नूडल्स में गी डालते हैं हम डालते हैं बहुत ही अच्छा लगता है जुरूर ट्राइब करना अब इसमें हम करेंगे सब्जी को ट्रांसफर अब इसमें आड़ करेंगे नूडल्स को बाल के रखेंगे सारे थोड़े से जम गए हैं फोड़ा सा खोल लेंगे हमने इसको कच्छी से हिला लिया है थोड़ा क्योंकि जम जाते हैं थोड़ी कड़ाई हिल रही है सोरी अब इसमें एड़ करेंगे मसाला जो हमने चौमीन हका नूडल्स मसाला लाया है दस्रवेगा पोच मिलता है डालेंगे बहुत अच्छा मसाला है ज्यादा डाल सकते हैं थोड़ा आदा और पैक डाल देंगे आदा पोच और इसको हिला लेंगे अब यह फूरी तरह से मसाली को मिक्स करना है और इसको पांच से साथ 10 मिन तक पकाना है अच्छे से मसाला पक जाएगा थम इसमें ओन मसाला आड़ करेंगा आदा पोच तो फ्रेंट्स इसमें आदा पोच और डाल देते थोड़ा तीख हो जाएगा पैसी अच्छा अच्छी तरह से हिलाना पड़ता है मगर हमने कैमरा फुद पकड़ा हुआ है तो हम कैमरी को आफ करके थोड़ा ला लेंगे फिर आपको दखाते हैं तो देखिए फ्रेंट्स एकरिवन पांच बना इसको पकते हो गए है पांच नेट और पकाएंगे अधिए बहुरी अच बाहर रस्टोरेंट्स से लाओ करते हैं और बहुत ही कॉस्ट्ली होता है तो फ्रेंट्स हमारे नूडल्स रेड़ी हैं खाने के लिए यह से हमने आपको पहले बताया कराई थोड़ी हिलती है गयास पे उसके लिए व्यूद्यो थोड़ी सी हिल रही है हमारे यह देखिए थोड़ा और इसको कट्षी से हिला लेते हैं मिसाला मिक्स हो जाएगा अच्छी तरह से यह ब्रोकली जो डाली गया है बहुत ही अच्छी लगते इसमें तो फाइनली हमारे नूडल्स पुरी तरह मसाला इसमें मेक्स हो गया है अच्छी तरह से और इसको हम खाने के लिए एक प्लेट में डालते हैं गर्मा गर्म नूडल्स रेडी हैं और मारे प्लेट भी रेडी है डालेंगे प्लेट में यह देखें मज़ा आ गया फ्रेंस रेस्टोरेंट जैसे नूडल्स गर पे उसके भी बैस्ट बनते हैं यह देखें तो अब हम इसको खाने वाले हैं और साथ में लिम कब गयराख पी लेंगे बहुत अच्छा लगेगा तो मैं बहुत ही जादा खाने वाला हूं और आपको वीडियो अ आपको दखा देते पूरा लुक तो थेंक यू सो मच और गुडबाई